Dear students, इस मॉड्यूल में हम फाइलम एनिलिड्स के जनरल करैक्टरिस्टिक्स को डिस्कस करेंगे। अब इसमें एनिलिड्स जो हैं, एनिलिड नाम जो है वो डिराइव करता है एनुलस। एनुलस का मतलब है रिंग। अब इसके मुख्तलिफ मेंबर्स जो हैं फाइलम एनिलिड्स का, दे आर मैरीन वर्म्स। कुछ जो हैं वो सॉइल बिल्डिंग वर्म्स हैं और कुछ के अंदर प्रीडेटरी एग्जांपल्स भी हमें मिलती हैं और प्रीडेटरी एनिलिड्स में जो सबसे कॉमन एग्जांपल है वो है लीच। अब इसके बॉडी के करैक्टरिस्टिक्स क्या हैं? Body is metameric, bilateral, symmetrical, worm like. अब इसमें प्रोटोस्टोम करैक्टरिस्टिक्स क्या हैं? स्पाइरल क्लीवेज, ट्रोकोफोर लार्वा और trochophore larva when larva is present और शीजोसिलिक सिलोम फॉर्मेशन। पेयर्ड एपिडर्मल सीटें मौजूद हैं। Circulatory system is closed. Suprapharyngeal ganglions dorsal हैं, गैंग्लियन के साथ वेंट्रल नर्व कॉर्ड है, मेटानेफ्रीडिया प्रेजेंट हैं, प्रोटोनेफ्रीडिया मौजूद हैं। अब इस स्लाइड्स के अंदर आपको सेगमेंटेड वर्म्स की मुख्तलिफ एग्जांपल्स जो हैं वो ऑब्वियस हैं। अब इन स्पर्म्स में आप देखें बॉडी के ends, anterior end, posterior end, ये भी वर्म लाइक एनिमल है, ये भी वर्म लाइक एनिमल है, ये भी वर्म लाइक एनिमल है। इसके अंदर है सेगमेंट्स। इस सेगमेंट्स को हम कहते हैं मेटामेरिक सेगमेंटेशन। मेटामेरिक सेगमेंटेशन का मतलब है कि हर सेगमेंट के अंदर बॉडी पार्ट्स जो हैं वो रिपीट होंगे। अब this is all its segments, these are all the segments, these are all the segments. ये इंटीरियर एंड, ये इसका posterior end, mouth is at the anterior end, anus is at the posterior end और ये इसके अंदर सारे जो हैं these are the structures, they help in capturing the prey. और इनमें जो रिंग लाइक स्ट्रक्चर एनुलस जो है जिसकी बेस पे फाइलम एनिलिडा का नाम रखा गया, वो एनुलस भी हर वर्म के सेगमेंट के अंदर मौजूद है। यहाँ पे आप देखें, अब इस सेगमेंटेड वर्म्स की आप शेप देख सकते हैं डिफरेंट है, इनके कलर्स डिफरेंट हैं, इनकी हैबिटेट डिफरेंट है, इनका लिविंग स्टाइल डिफरेंट है, बट इनके अंदर सिमिलैरिटी क्या है कि these are the segmented worms, they have metameric segmentation, body cylindrical, having two ends and usually annulus and ring like structure is present in all the animals of phylum Annelida.